नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का ExamAchievement में। मैं करुणा अपनी इस वीडियो में लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ के बच्चों के लिए दक्षिणी लघु चित्र शैली पर एमसीक्यू क्वेश्चंस, जिनको मैंने यहाँ पे कन्वर्ट किया है वन वर्डेड आंसर में। दोस्तों, आ, आप लोगों की 27 तारीख को बोर्ड की एग्ज़ाम है, तो 27 तारीख से पहले दक्षिणी शैली पर ये कुछ क्वेश्चंस आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक देखें, मेरे साथ बने रहें। शुरू करते हैं हम अपने पहले प्रश्न से। दक्षिणी लघु चित्र शैली का समय बताइए। तो 16वीं से लेकर 19वीं शताब्दी तक दक्षिणी लघु चित्र शैलियों का निर्माण होता रहा। दक्षिणी शैली में लघु चित्रों का निर्माण 16 से 19वीं शताब्दी तक, और ये लगभग तीन चरणों में संपादित हुआ, प्रथम चरण, द्वितीय चरण और तृतीय चरण। सेकंड क्वेश्चन है आपका, दक्षिणी, जिसको दक्षिणी भी बोला जाता है, के कला केंद्र जहां पर लघु चित्रण का निर्माण हुआ वो कौन-कौन से हैं? तो वो चार कला केंद्र हैं, बीजापुर, गोलकुंडा, अहमदनगर और हैदराबाद। क्वेश्चन नंबर तीन है, दक्षिणी शैली में कुल कितने कला केंद्र हैं जहां पर लघु चित्रों का निर्माण किया गया? तो अभी आपने ऊपर क्वेश्चन में देखा चार कला केंद्र हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है फ्रेंड्स, दक्षिणी कला शैली पर कौन सी कला का प्रभाव दृष्टिगोचर होता है? तो दक्षिणी कला पर दोस्तों प्रभाव है भारतीय कला का और मुस्लिम कला का, यानी कि मुगल कला का। और मुगल कला का प्रभाव दक्षिण कला पर इसलिए है क्योंकि मुगल चित्रकार औरंगजेब के समय पर अपनी जान को बचाकर कुछ पहाड़ी एरिया में चले गए और कुछ दक्षिणी क्षेत्रों में आ गए, तो उनकी कला थी मुगल कला। तो इस तरह से इस्लामी कला या मुगल कला प्लस भारतीय कला या राजस्थानी कला का प्रभाव दक्षिणी शैली पर देखने मिलता है। तो चारों में से कोई भी ऑप्शन अगर आपके पास आता है तो वो सही होगा। इस्लामी कला प्लस भारतीय कला ये भी सही है, मुगल कला प्लस राजस्थानी कला ये भी सही है, मुगल कला प्लस भारतीय कला ये भी सही है, मुगल कला प्लस ईरानी कला प्लस भारतीय कला ये भी सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पाँच है, दक्षिणी कला के अंतर्गत लघु चित्रों का निर्माण कितने चरणों में किया गया? ये अभी हमने ऊपर बात करी थी, इस पर तीन चरणों में किया गया, प्रथम चरण, द्वितीय चरण और तृतीय चरण। प्रथम चरण में बीजापुर में चित्र बनने आरंभ हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका यही है, संपूर्ण दक्षिणी कला शैली में सर्वप्रथम लघु चित्रों का निर्माण किस कला केंद्र पर आरंभ हुआ? तो बीजापुर कला केंद्र पर आरंभ हुआ और यूसुफ आदिल शाह के समय लघु चित्र बनने आरंभ हुए दक्षिणी कला में।
क्वेश्चन नंबर सेवन है फ्रेंड्स, दक्षिणी लघु चित्रों का आरंभ किस शासक के समय से माना जाता है? तो यूसुफ आदिल शाह के समय से, जिनका संबंध बीजापुर कला केंद्र से है। क्वेश्चन नंबर एट है फ्रेंड्स, दक्षिणी कला शैली के चित्रों का विषय क्या रहा? तो इसका आंसर होगा, यहाँ की कला में विशुद्ध इस्लामी तत्व रहे। क्यों? क्योंकि मुगल कलाकारों द्वारा इस कला का उद्भव किया गया था और जो चित्र बने हैं वो सिर्फ ग्रंथ सज्जा पर ही आधारित रहे। क्वेश्चन नंबर नाइन है फ्रेंड्स, दक्षिणी कला में मुख्यतः किन रंगों का प्रयोग किया गया? तो नीला, लाल और गुलाबी रंगों का प्रयोग दक्षिणी कला में किया गया। क्वेश्चन नंबर दस है, अनवार ए सुलेही एवं यूसुफ जुलेखा जैसे ग्रंथों का संबंध कौन सी कला शैली से है? तो दक्षिणी कला शैली में अनवार ए सुलेही और यूसुफ जुलेखा ग्रंथ लिखे गए और चित्रित किए गए। ये सम्राट आदिल शाह के समय लिखे गए थे और चित्रित किए गए थे। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है फ्रेंड्स, दक्षिण भारतीय लघु चित्र शैली का अंतिम चरण कब से है? तो 18वीं शताब्दी में तृतीय चरण की शुरुआत हुई और कला केंद्र रहा हैदराबाद। क्वेश्चन नंबर बारह, चांद बीबी पोलो खेलते हुए चित्र का संबंध किस कला शैली से है? दक्षिणी कला शैली में बना है चित्र चांद बीबी पोलो खेलते हुए। इस चित्र को हम चौगान प्लेयर के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों, चौगान प्लेयर आपका एक और चित्र है जो बना है राजस्थानी शैली में, जिसको बनाया है चित्रकार दाना प्रसाद ने, पर ये वो वाला चित्र नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है फ्रेंड्स, चांद बीबी पोलो खेलते हुए चित्र दक्षिणी शैली के किस कला केंद्र से संबंध रखता है? तो ये गोलकुंडा कला शैली का चित्र है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, चांद बीबी पोलो खेलते हुए चित्र में कुल कितनी मानव आकृतियां चित्रित हैं? तो पांच मानव आकृतियां चित्रित हैं, जिसमें कि एक पुरुष है और चार महिलाएं हैं, जिसमें कि एक चांद बीबी भी है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, हजरत निजामुद्दीन औलिया एवं अमीर खुसरो चित्र का संबंध कौन सी कला शैली से है? तो ये दक्षिणी कला शैली का चित्र है और दक्षिणी कला शैली के हैदराबाद केंद्र पर ये वाला चित्र बना है। फ्रेंड्स, इसी के साथ दक्षिणी शैली पे हमारे ये क्वेश्चन खत्म होते हैं और लगभग सभी क्वेश्चंस को मैंने इंक्लूड किया है दक्षिणी शैली के इस video में। आशा करती हूँ आपको मेरी video अच्छी लगी होगी। दोस्तों, अगर मेरी video अच्छी लगी है तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। उसके लिए bell icon को भी प्रेस कर लें। मेरी video को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।